नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आप सबी का गुड़ मॉर्निंग, गुड़ मॉर्निंग, जईन भाई चले स्टार्ट करते हैं आज के किलास जमेट्री में काफी सारी चीज़ हम सीख चुके हैं काफी सारी अभी भी बची है स्टार्ट करेंगे पहले कोशन से पहला कोशन है आपके सामने ये PT एक मादिगा है जिसकी लंबाई 10 cm है ये तिर्बूज आपको दे रखा है राइट अंगल ट्राइंगल आपको ये बताना है कि QR पर डाले गए लंब की लंबाई क्या होगी ध्यान से देखिए यानि इस पर अगर मैं perpendicular डालता हूँ तो answer क्या आएगा इस लंबाई का इस लंबाई PM की लंबाई कितनी होगी मैं आपसे एक ही बात कहूँगा इस चीज को याद करिए ये हमने बढ़ा था ये 2.5 ये 2.4 अगर 3, 4, 5 का सम कोण ये तिर्बूज है ठीक है यहाँ पर देखिए तो लंब कितना था 2.4 ये 3 का 4 गुना ये 4 का 4 गुना तो ये जो लंब आएगा ये कितना आजाएगा 9.6 आजाएगा ठीक है 2.4 का 4 गुना क्योंकि माद्धी का दे रखी है 10 दाई की वेल्यू 10 है 4 गुना हो गया 2.4 का 4 गुना 9.6 मेरा आंसर हो जाएगा ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले कोशन पे कोशन मुश्किल नहीं था है नैस कोशन है आपके सामने ये आपको दिया गया है परीमाप 2 प्लस रूट 6 सेंटिमीटर माद्धी का दे रखी है इतनी तो एरिया ओफ ट्राइंगल आपको बताना है आईए देखते है राइट अंगल ट्राइंगल के लिए दभाई विल्कुल एक राइट अंगल ट्राइंगल है मेरे पास ध्यान से समझेगा ये माद्धी का जो बनाई गई है उसकी लंबाई कितनी है एक अगर ये एक है तो ये भी एक आएगा और ये भी एक आएगा इतना आप सबने सीखी लिया है अब मेरे को इस तरिबुच का एरिया निकालना है ठीक है ध्यान से देखिएगा इस तरिबुच का एरिया का मतलब है ये अगर P है ये B है ठीक ये क्या है? परीमाप है अगर मैं परीमाप में से दो घटा देता हूँ क्योंकि दो क्या है? ये H है तो मैं एको P प्लस B की value मिलेगी P प्लस B बराबर हो गया किसके? रूट 6 के अब मैं स्क्वेर करता हूँ अगर P स्क्वेर प्लस B स्क्वेर plus 2PB बराबर हो गया किसके? 6 के. P2 plus B2 किसके बराबर होगा? H2 के. H2 कितना है? 2 का 2 का 2 यानि 4. तो मैं बोल सकता हूँ 2PB की value कितनी आ गई? 2 आ गई. मेरे को किसकी निकाल नहीं है? Half PB की. क्योंकि ये area होता है. तो half मेरा answer आ जाएगा. 1 by 2 मेरा answer हो जाएगा. ठीक है? कितने लोगों को मेरे बास समझ आ गई है? जल्दी से MG टाइप करिए. जल्दी से. अगर बास समझ आ गई तो MG टाइप करिए. जल्दी से. बहुत बढ़िया. दिखें, बहुत अच्छा question है. सेम question exam में मिल सकता है आपको. एक बार और देख लेते हैं. सम कोण ये तरिबूज है. अब यहाँ पर आप देखते हैं. तो माद्दी का एक हो गई. माद्दी का गर एक हो गई. तो ये भी एक, ये भी एक. इसका जो कर्ण है ये 2 आ गया. ठीक है? कर्ण अगर 2 आ गया तो अगर मैं पूरा परिमाप देखता हूँ तो P प्लस B प्लस 2 इसके बराबर था 2 से 2 कटा P प्लस B की वेलिव यह आ गई. और ये हमने पहली बाद नहीं करी इस तरीक एक्विशन में. पहले भी बहुत बार करा चुका हूँ. ठीक है? तो P स्क्वेर प्लस B स्क्वेर ह स्क्वेर होता है. ह स्क्वेर क्या आ गया? 2 का स्क्वेर. जो मैंने डारेक्ट 4 लिखा. मैं चाहता तो यहां एके करके भी लिख सकता था. P स्क्वेर प्लस B स्क्वेर प्लस 2PB root 6 का square पर मैंने वो step नहीं लिखा क्योंकि ये चीज़ हम पहले भी बहुर बाद solve कर चुके है 2 pb की value 2 आ गई half pb निकाल ला है half answer हो गया ठीक है बिल्कुल भाई आज का second question है circle में भाई अभी time है काफी time है अभी तो ये ही कर लो ठीक है circle अभी बहुर टाइम है in right triangle abc ab 3 cm एक second हो जाए इससे पहले एक question होड़ता है यार चाहिए एक question दो बाल लग जाए यार ये question मैं हटा आयता हूँ एक question ये है आपके सामने एक sum cone त्रिबूज है abc जिसमें cone c 90 degree है ad angle by sector है cone sum दूबाज़क a का ठीक है जो bc को d पे गाटता है ये question miss हो गया था पर अच्छा question है इसलिए मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर ab 15 ac 9 ठीक है d की दूरी बतानी है ab से distance of d from ab ठीक है और कुछ और कुछ गीवन नहीं है चलिए और कुछ गीवन नहीं है आईए ध्यान से देखते हैं सभी लोग ध्यान से देखिएगा क्या बोल रहा है एक right triangle है abc c पे समकोण है अगर मैं ये a माल लेता हूँ ये b माल लेता हूँ ad angle visector है कोण समद्वी बाजक ठीक है जो bc को d बिंदू पर काड़ता है ab अगर 15 है ac 9 है मेरे को बताना है d बिंदू की दूरी a b से कितनी होगी ये बताना है ठीक है माल लेता है मैं इसे x ले लेता हूँ ठीक ये question में की बना है इतना ठीक है diagram हाला कि मैंने खुद बनाया है ये angle visector है अब सभी से मैं एक बात कहना चाहूँगा सभी लोग एक बात समझेगा जो अनुपात इसका है वोई अनुपात इसका होगा और 15 नो के साथ क्या बनेगा 15 नो के साथ तो 12 बनेगा 9 बारा पंदरा 3 ती या 9, 4 ती या 12, 5 ती या 15 है ना अब आगे देखते है angle visector ही property पिछली glass देखी है तो सीधर सीधर क्लिक करेगा 15 और 9, 24 24 की value कितनी है? 12 यानि आधा तो 15 की जगे के आजाएगा? इसका आधा आजाएगा साड़े साथ 9 की जगे के आजाएगा साड़े चार मैं लिखूँगा नहीं कुछ इसके इसके इलावा ठीक है? ऐसी चीज मैं लगातार आगे भी करता रहूँगा और पहले भी बहुत बार की है मैंने क्या करा? जो अनुपात इसका है उस अनुपात में इसे बाटते है 15 और 9 हो गया 24 24 की वेल्यू अगर 12 है यानि आधी तो 15 की आधी हो गए और 9 की भी आधी हो गए ठीक है? अब मेरे को निकालना क्या है? धिहान से देखिए मेरे को निकालना है यह वाला पार्ट X निकालना है अगर मैं इस ट्रेंगल की बात करूँ इस बड़े ट्रेंगल का एरिया half into 9 into 12 अगर मैं इस वाले एरिय की बात करूँ half into 9 into 4 plus अगर मैं इस वाले एरिय की बात करूँ half into 15 into X ठीक है? इधर से देखूँगा ठीक है? यानि इसके अंदर मैंने दो त्रिबुज देख लिए मैंने ये बोला कि ये बड़ा त्रिबुज जो है इन दो छोटे त्रिबुज को मिलाके बनेगा तो बड़े का एरिया ये आ गया इस वाले छोटे का एरिया ये आ गया और इस वाले का एरिया यहां से देखा, half base into height यहां से में को x मिल जाएगा ठीक है, अब मैं x के लिए solve करता हूँ अगर, ध्यान से देखिएगा, half से half से half कट गया अब मैं देखता हूँ, देखिए ध्यान से, पूरा solve करने से पहले देखिए, और कुछ चीज कट सकती है, मैं देखता हूँ, 3 आ रहा है सम्में, 3 तीया 9 3 तीया 9 3 पंजे 15 अब मैं देखता हूँ, 12 तीया 36 और साड़े 4 into 3 साड़े 13 हो गया 36 में से साड़े 13 गया, तो साड़े 22 आ गया ठीक है साड़े 22 की value कितनी है 5x है x की value कितनी है 4 मेरा answer हो गया, खत्म 4.5, ये मेरा answer आ जाएगा ठीक है कितने लोगों मेरी बास समझ आ गई है जल्दी से mg type करिए जल्दी से बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया भाई कोशिश करिए चीजे ना एक बारी मेरे समझ आए, कोशिश करिए ऐसा मैं सभी से रिक्वेस्ट करूँगा, आप सभी से अटेंटिव हो के किलास देखे बिल्कुल क्योंकि पता है, 500 कोशिशन कराना है जो अपने आप में बहुत बढ़ी बात है ठीक है, मैं चाहूँ तो 200-300 कोशिशन में भी खतम कर दूँगा, पर मैं चाहता हूँ इसके बाद आपको कभी कोशिश ना करने पड़े आपका समय बहुत महत्पूर्ण है अगर एक बारे में समझेंगे, एक क्लास में ज़्यादा कोशिशन हो पाएंगे अगर तीन-चार बार अगर मैं रिपीट कर दूँगा, तो वही कोशिशन की संख्या कम हो जाएगी डूरेशन अपने आप बढ़ जाएगा तो थोड़ा सा देखिए नुकसान आप ही का है, देखिए मैं तो रिपीट कर दूँगा, मेरे को कोई देख कर द नहीं है चलिए बाई, बेसिक से बिल्कुल स्टार्टिंग से शुरू गया, स्टार्टिंग की क्लास से देखिए पहले फिर इस पे आईए स्टार्टिंग की क्लास बिल्कुल जीरो से ही है ध्यान से देखिए एक बार और इस तरिबूज के अंदर मेरे को दो तरिबूज नजर आ रहे है यानि बड़े वाले का एरिया ये रहा इस वाले का एरिया ये रहा उपर वाले का एरिया half base, base कुन सी है उपर वाले के लिए ये, height कुन सी है ये तो half base into height के और solve कर लिया, answer निकाल लिया ठीक है बिल्कुल, इसे base माना है, इसे height मैंने arrow भी लगाया, केवल इसलिए कि अब इसे यहां से देखा मैंने यहां से नहीं देखा, ठीक है आप एक चीज़ और कर सकते हैं यहीं पर, देखे ध्यान से ये तो आपने देख लिया ना अब देखे में को अभी अभी ध्यान आया, मैंने के यार ये तो बहुते simple हो सकता है अगर बच्चा चाहे तो बच्चा चाहे तो इसे बहुत simple कर सकता है कैसे आई ये देख लेते हैं अब ध्यान से देखिएगा बहुत ध्यान से देखना है सभी को ठीक है कुछ similarity नहीं लगाने, similarity नहीं लगा पाएंगे यहां, angle नहीं पता हमें ठीक है बहुत ध्यान से देखिएगा सभी लोग मैं आपसे बोलता हूँ के वल न इस triangle पे नजर मारिएगा ये वाला triangle इसका area मैं दो तरीके से देख सकता हूँ कैसे half into 15 into x ये भी हो सकता है बिलकुल हो सकता है यहां से देखने पर अगर मैं इसे यहां से देखू तो half into 7.5 into height height क्या होगी ये हो जाएगी 9 तो half से half कटा साड़े साथ से 15 कटा x की value के आ गई 9 by 2 9 by 2 मेरा answer हो गया साड़े चार मेरा answer हो गया आपको बताया था ना मैंने कि कोई भी triangle अगर obtuse triangle है तो इसकी height क्या होती है इसकी height ये होती है ये वाली अगर आप इसे यहां से देखते है तो इसकी height आपको ये नजर आएगी ये ठीक है ये height नजर आएगी इस triangle की ये वाली height तो height ले ली मैंने half 7.5 into 9 x के value 9 by 2 आ गया ठीक है ये मैंने पहले भी बहुत बार कराया है चलिए बहुत बढ़िया उमीद करता हूँ उम सभी को समझ आ गया होगा आगे बढ़ेंगे next question पर ठीक है next question पर आएंगे देखिया optuse क्या इस तरीके का कोई भी अगर triangle है इसकी जो height बनेगी height अंदर तो नहीं मना सकते मैं इस triangle की height अंदर तो नहीं मना सकता आप खुश सोचिए तो जिसकी अंदर नहीं बनेगी उसकी बाहर बनेगी जरूरी नहीं है कि आप optuse ही लगाएं उसके अंदर next question है आपके सामने ये AB 3 है BC 5 है CA 4 है D और E बिंदू BC AB पर करमसर इस तरीके से है कि AD जो है कौन समझ भी बाजक है B, A, C का और D, E A, C के समानतर है A, C, D, E का शेत्रफल आपको बताना है क्या होगा अरे वाँ आए देखते है बहुत ध्यान से देखिएगा बहुत ध्यान से देखना है सभी को सबसे पहले मैं यही बना लेता हूँ मैंने BC बनाया सबसे पहले क्योंकि मेरी शुरू से आदत है जो सबसे बड़ी साइड होगी वो H होगी सबसे पहले मैं वो बनाता हूँ अगर BC बना दिया तो A अपने आप बन गया यह AB की वेल्यू कितनी है 3 है CA की वेल्यू कितनी है 4 है D और E बिंदू BC और AB पर है BC और AB पर ठीक है इसे मैं BC और AB पर यह ले लिया चलिए D और E बिंदू यह D है यह E है ठीक है यह 90 डिग्री यह भी such that AD is perpendicular angle bisector of BAC यह 45 है यह भी 45 होगा यह 90 हो गया D E AC के समानतर है उसके बाद area of quadrilateral AC DE इसका शेतरफल मुझे निकालना है कितना होगा बहुत बढ़िया चलिए diagram समझ आना जीए सबसे पहले diagram समझ आगिया है सभी को शुक्रिया भाई diagram समझ आगिया है न सभी को चलिए बहुत बढ़िया अब आगे बढ़ते हैं ध्यान से देखिएगा देखिए उसने न एक बात बोली है यहाँ पर क्या बात बोली है कि यह angle wise sector है ठीक है कि यह angle wise sector है यहाँ पर अब angle wise sector अगर है तो जो अनुपाथ इसका होगा वही अनुपाथ इसका होगा होगा ना? बिल्कुल होगा देखिए जो अनुपाथ इसका होगा वही अनुपाथ उसका होगा अगर मैं बोल देता हूँ 3 अनुपाथ 4 यानि 5 की लंबाई को बाटना है किस में 3 अनुपा 4 में यानि मैं बोल सकता हूँ 7 की value अगर 5 है तो 3 की कितनी आ गई 15 बटे 7 तो ये value आ गई 15 बटे 7 ठीक है 15 by 7 ये आपको 15 by 7 मिलेगी ठीक है ये वाली value अलग मिलेगी पर ये वाली value की मेरे को जरूरत नहीं है अब मेरे को करना गया है मेरे को area निकालना है किसका area निकालना था मेरे को इस वाले पार्ट का अब मैं आपसे बोलता हूँ अगर आप similarity लगाते हैं similarity observe करिए यहाँ पर देखे ये 90 degree है इसके सामने ये ये 90 degree है इसके सामने ये ठीक है similarity निजर आ रही होगी आपको देखे धियान से ये similarity हो गई ठीक है तीन अनूपाच चार अरे ये तो मैं वैसे भी देख सकता हूँ एक सेकंड होगी तो मैं वैसे भी देख सकता हूँ तीन चार और ये हो गई है 990 ठीक है ध्यान से देखिएगा बिल्कुल ध्यान से देखिएगा में को similarity लगाने की जरुवत ही नहीं है मैं क्यों लगाँ similarity है मैं बिल्कुल नहीं लगा रहा similarity ठीक है ध्यान से समझना बात एक अभी एक चीज क्लिक करी मेरे दिमाग में क्यों ना मैं वो ही लगाँ बहुत ध्यान से देखिए बहुत ध्यान से भाई यह अनुपाद 3-4 है यह भी 3-4 होगा यानि इसका मतलब यह हो गया कि इनसाइड का अनुपाद 3-4 है बिलकुल है definite है यही से तो पता लग रहा है है ना हमें कैलकुलेशन क्यों करूं इसके अंदर जब यह 3-4 है तो एरिया का अनुपाद कितना हो जाएगा क्योंकि यह तो समरूप तरिबूज है ना सिमिलर है जब लाइन पहलल होती है मैंने बताया था जब लाइन कितनी मरजी लाइन बना लें आप यह पर छोटे वाला और बड़े वाला तरिबूज हमेशा सिमलर कहलाएगा समरूप कहलाएगा तो 3 अनुपाद 4 का मलब है 3 का स्क्वेर 9 हो गया 4 और 3 साथ का स्क्वेर कितना हो गया 49 49 का मलब है टोटल अगर 49 है 9 यह है तो यह 40 बचा ठीक है टोटल कितना हो गया 49 49 की वेल्यू कितनी है हाफ बेस हाइट यानि 6 मेरे को किसकी निकाल ली है 40 की तो आंसर कितना आ जाएगा 240 बटे 49 खतम कहानी कोशिश यही करेंगे जितना छोटा हो सके कैलकुलेशन ना करनी पड़े कितने लोगों मेरे बात समझ आ गई है जल्दी से MG टाइप करिए जल्दी से चलिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया भाई बहुत बढ़िया 6 कहां से 6 भाई एरिया है इसका बड़े वाले का 49 की वेल्यू 6 ध्यान से देखिए लोजिक समझे देखिए जैसा निया कि बहुत ध्यान से देखिएगा बहुत ध्यान से देखना है सभी को अगर ये ट्रैंगल है ये लाइन इसके पैलल है बहुत ध्यान से सभी को देखना है सभी को एक एक बच्चे को ध्यान से देखना है ठीक है कई जगे न ये X दिया जाएगा ये Y दिया जाएगा ध्यान से समझेगा बिल्कुल बहुत ध्यान से समझना है सभी को ठीक है यह X है यह Y है कई जगे ऐसा भी हो सकता है कि यह X हो और यह Y हो ठीक है ऐसा भी हो सकता है हमें हमेशा यह बनाना है हमेशा ठीक है अब अगर आप देखें ये दो triangle similar है similar है, तो इनके side का ratio कितना हो गया? x, y area का ratio कितना हो गया? x square, y square इस बात का मतलब क्या है? इस बात का मतलब यह है कि अगर ये triangle है, ये area x square है, तो पूरा y square है पूरा y square है तो मतलब ये कितना रहा? y square minus x square, ठीक है इसे मैं हटा देता हूँ फिलाल ये आएगा ये नहीं गई हम हर जगे ऐसे ही बना लेंगे यानि इस बात से क्या मतलब है? ध्यान से देखिएगा और ये similar triangle के लिए है, ज़रूरी निए right triangle हो माल लेते हैं मेरे सामने ये है ध्यान से देखिएगा माल लेते हैं ये 2 है, ये 3 है तो मैं area का ratio निकालना चाहता हूँ 2 का square, 4 हो गया 3 का square 3 का square नहीं, आप पूरा करिए 3 और 2, 5 का square ठीक है 5 का square minus 2 का square 5 का square minus 2 का square करेंगे तो ये आ जाएगा ठीक है, तो 5 का square minus 2 का square मैंने किया तो कितना हो गया, 25 minus 4 यानि 21, ये 21 आ गया ठीक है तो आपको ये इसी तरीके से ध्यान लखना है अब माल लेते हैं, किसी जगे आपको क्या दिया गया ये 1 ये 7 तो 1 का square 7 का square minus 1 का square ठीक है, 48 आ गया माल लेते हैं 1 2 3 ये दिया गया तो ये 1 का square ये 2 का square minus 1 का square ये 3 का square minus 2 का square ठीक है ये हमेशा दियान लखना है आपको और ये right triangle में भी हो सकता है normal triangle में हो सकता है पर similar triangle होने चीए ठीक है कितने लोगों को मेरी बास समझ आ गई है जल्दी से mg type करिये जल्दी से mg type करिये अगर बास समझ आ गई है तो ठीक है अगर ये पूरा दे रखा है तो तो इसका square minus ये कर लेंगे और मैंने एक चीज़ और बता ही है अगर ये पूरा नहीं दे रखा माल लेते हैं किसी ने दिया कि ये 3 है ये 5 है तो उपर वाला तो इसी का square हो जाएगा पर नीचे वाला क्या होगा पूरे का square माइनस का square उपर वालेगा ठीक है तब मैं इसे ऐसे लेखूँगा ये हर triangle में similarity के लिए applicable है जहां भी similar triangle मिलेंगे हर जगे लेगेगा और एक जगे नहीं मैं बहुत जगे लगवाँगा ये से 4 line 4 line 4 रेखाई हैं एक, दो, तीन, चार पांच बराबर हिस्सों में बाढ़ते हैं equal segment में सबसे बड़े हिस्से का area दे रखा है 27 ठीक है सबसे बड़े एरिये का हिस्से दे रखा है 27 तो आपको बताना है शुरुवाती original का ध्यान से समझेगा सभी लोग इसने क्या बोला है यहां पर यह बराबर है बराबर का मनलब क्या हुआ अगर यह एक unit है मैं यहां लिखता हूँ अगर यह एक unit है तो यह 2 हो गया, यह 3 हो गया यह 4 हो गया और आगे वाला 5 हो गया ठीक है, इसकी length अगर 1 है इसकी 2 हो गई, इसकी 3 हो गई, इसकी 4 हो गई, इसकी 5 हो गई ठीक है, अब वो क्या बोल ला है देखे, ध्यान से देखिएगा सबसे बड़े का एरिया, इसका एरिया दिया गया है, इस पूरे का निकालना है इसका area कितना आगिया? 1 का square, इसका क्या आगिया? 2 का square minus 1 का square, इसका क्या आगिया? 3 का square minus 2 का square, 4 का square minus 3 का square, ठीक है? 5 का square minus 4 का square, 25 में से 16 आगिया 9, और 9 की value दे रखिया 27, ठीक है? आपको निकाला है original, original कितना हो गया? पूरा, original पूरा कितना हो गया? अब देखें, पूरा न 16 गिया, 9 आगिया, 16 में से 9 गिया, 7 आगिया, 9 में से 4 गिया, 5 आगिया, 4 में से 1 गिया, 3 और 1, 1, 7, 5, 12, 13, 15, 16, 19, 20, तो 25 की वेलियो आगई, 75, 75, और यह आंसर मार कर दिया, 75, ठीक है, अभी भाई, ट्रेंगल ही बहुत बड़ा है, अभी क्वाडिलेटर सरकल सब बूल जा ठीक है, अब मैं आगे बढ़ता हूँ, ध्यान से देखिएगा, अब मैं आगे बढ़ता हूँ, इसी कोशन को दिखाता हूँ, दूसरे तरीके से, भाई, मैं आपकी जगे होता, मैं पता क्या करता, वो कह रहा है, 4 parallel line, ठीक है, मैं इसे ना, ऐसे visualize करता, कि मैं 4 क्यों गया 16 हो गया 5 का स्क्वेर माइनस 4 का स्क्वेर कितना आ गया 3 का स्क्वेर यानि 9 9 की वेल्यू अगर 27 है तो मेरे को निगाल लिए 5 के स्क्वेर की यानि 25 की 75 आंसर हो जाता जरूरी थोड़ी है कि इसके वाला कॉंसेप्टी लगाओ मैं एक एक करके सबी में निगालू और फिर टोटल करूँ मैं इसे ऐसे भी देख सकता हूँ बात एक ही रहेगी कितने लोगों को बात समझ आ गई है जल्दी से mg टाइप करिए जल्दी से बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया नेक्स्ट कॉश्चन पर आएंगे देखिए बीच वीच में जो चीजे बताता हूँ न मैं यह बहुत इंपोर्टेंट है जमेट्री के पॉइंट अव्यू से क्योंकि इसमें A, B, C, D नहीं लिखा होता सीधा कॉंसेट्ट दिमाग में कैसे चापना यह इधर लिखावा है ठीक है? सबसे इंपोर्टेंट चीजी यही है इसका अनुपात मेरे को निकालना है ध्यान से देखे यह है O A, B, C, D और E बिंदू A, B, E, C पर इस तरीके से हैं कि A, D और D, B का नुपात एक तीन है E, C और C, E, A का नुपात एक तीन है O जो हैं मद्दे बिंदू है ठीक है? इसका एरिया B, O, C और एरिया A, B, C इसका नुपात निकालना है ठीक है? आईए देखते हैं ध्यान से देखिएगा बात समझिएगा अच्छे से A, B, C है ना? D और E पॉइंट इस पर है पहलल नहीं दे रख्था इसलिए मैंने ऐसी लाइन मनाई है A, D और D, B का नुपात एक तीन है E, C और E, A का नुपात ये भी एक तीन है O मद्दे बिंदू है इसका ठीक है आपको बताना है B, O, C इसका इस पूरे के साथ बहुत बढ़िया अब यहाँ पर जो चीज़ सिखाऊँगा ना ध्यान से समझना बिलकुल बिलकुल ध्यान से मैं इसकी कॉपे ले लेता हूँ एक सेकेंड रूकिए ध्यान से समझे बिलकुल यह मद्दे बिंदू है पहली बात यानि यहाँ से अगर मैं लाइन बनाता हूँ यह दोनों बराबर है है ना सबसे पहले अगर मैं आपसे बोलूँ A, D, E और A, B, C का अनुपात कितना आएगा हाफ A, B, S, C वाला फॉर्मला रिकॉल गरिये मैंने बताया था आपको 3 इंटू 1 3 हो गया 4 इंटू 4, 16 हो गया इसका अनुपात ही है फीक है, 3, 16 यह मैंने सामने लिख दिया आपके मैंने लिखा जरूर है यह आपके लिए पर मैं अगर सॉल करता है तो मैं लिखता है मैं मेरे को सीधा नजा रहा है यह 3 पूरा 16 अब मैं क्या करता, ध्यान से देखिए अगर A, D, E का एरिया 3 है बास समझेगा बहुत ध्यान से पॉइंट तक नहीं लगाना पड़ेगा सीधर डाइगराम में करेंगे हम जो करना है ठीक है 16 यानि 4 इंटू 4 ठीक है, पुरानी किलास जरूर देखिए अगर किसी को भी हलके सी दिक्कत है ठीक है अब ध्यान से देखिएगा अगर ये मिड़ पॉइंट है तो ये मादिगा होगी मादिगा क्या होती है जो बराबर इसों में बाटती है यानि इसका एरिया तो 3 था तो डेड़ यहां पर आ गया सीधा सीधा बराबर होगा ना मिड़ पॉइंट है मादिगा है तो बराबर शेतर फैल में बाटती है ठीक है अब आगे बढ़ते है मैं आपसे बोलता हूँ यहां से देखना ठीक है यहां से देखना केवल इतना देखना जितना बना रहा हूँ ये केवल ये blue वाला ट्रेंगल देखी है केवल ये ठीक है ये तिरिबूज है मेरे सामने मैं अगर यहां से देखता हूँ इस तिरिबूज में जो अनुपात आधार का होगा वही शेतरफल का होगा मैंने बताया था ना अगर कोई भी तिरिबूज है इसके अंदर मैं कोई भी लाइन डाल देता हूँ तो इन जितने भी तिरिबूज मराएंगे सब की हाइट सेम होगी तो जो अनुपात आधार का होगा वही शेतरफल का हो जाएगा तो मैं देखता हूँ अगर तीन की value डेड़ है तो एक की कितनी आ गई 0.5 ठीक है सेम यह चीज़ मैं यहां लगाऊंगा अगर एक की value डेड़ आ गई तो तीन की कितनी आ गई साड़े चार यह बहुत जगे यूज़ होगा ध्यान लखेगा यह चीज़ बेसिक प्रोपर्टी है बड़ी नहीं है ठीक है अब मैं देखता हूँ साड़े चार साड़े साथ और आठ आठ हो गया यह यह कितना बचा यह भी आठ बचा अब मुझसे क्या पूछा गया है B.O.C. यानि आठ A.B.C. यानि सोला आंसर कितना आ गया एक बटा दो एक बटा दो मेरा आंसर हो गया बटी धासू कोशन था यह हाफ-आफ इसलिए लिया क्योंकि यह मिड़ पॉयंट था कोशन में दे रखा था मद्दे बिंदू बाई देखे टोटल एरिया सोला है टोटल के हिसाब से हम देख रहे हैं कितना कितना कहां कहां कटा टोटल अगर सोला है तो उसमें से तीन ये है अगर ये पूरा तीन है मिड़ पॉइंट के चक्कर में आदा यहां आदा यहां डेड़ डेड़ फिर मैं अगर ये वाला ट्राइंगल देखूं यहां से जो अनुपात इसका है तीन एक वो ही शेत्रफल का होगा क्योंकि उचाई सेम होती है इसमें आप जितने भी ट्राइंगल बना लें सबका जो एरिया का रेश होगा उनके अधार पर डिपेंड करेगा ठीक है अब मैंने ये बोला कि भई ये तीन की वेल्यू डेड़ है तो एक की आधा आधा आगई फिर मैंने बोला ये एक की वेल्यू डेड़ है तो तीन की साड़े चार आगई टोटल कितना हो गया साड़े चार और तीन साड़े साथ और आधा आठ सोला में से आठ यहाँ पर चला गया पूरे में तो बचा कितना? आठ तो बचावा आठ मैंने यहाँ लिख दिया तो आठ बटे सोला मेरे को अनुपात निकालना है जरूरी निया वो ये पूस्ता हो सकता है वो इसके साथ इसका पूछ ले, हो सकता है इसके साथ इसका पूछ ले, इसके साथ इसका पूछ ले, इन पूरे का इसके साथ पूछ ले तो यहाँ पर हम किसी के भी बारे में बता सकते हैं ठीक है चलिए next question पर आते हैं next question है आपके सामने ये तीसरी side आपको बतानी है तीसरी side बतानी है आपको जैन भाई ध्यान से समझेगा अच्छा question है 392 अगर ये 40 है ये 70 है ये theta है माल लेते है ये side x है area दे रखा है 392 अब देखे क्या हो सकता है या तो आप hero's formula लगाएं बड़ा सा solve करें वैसे भी question थोड़ा सा तो बड़ा है ऐसा इसलिए अगर मैं half a b sin c करूं 392 के बराबर हो गया ठीक है ये 20 आ गया 2 और 7 चौदा हो गया 14 से अगर आप काटते हैं 14 दूनी 28 बचा 11 14 अठे 112 ठीक है 28 बटा 100 यानि 7 बटा 25 ठीक है sin theta की value आईए पर ये sin theta से नहीं निकलेगा ऐसा किस से निकलता है खुश सोचिए अगर मेरे को ये वाली side पता है ये वाली side पता है और ये वाला angle पता है ये वाली side किस से निकलेगी बता सकता है कोई कोई rule हमने पढ़ा है कोई law हमने पढ़ा है जिससे तीसरी side निकल सकती है जल्दी से बताईए जल्दी से देखता हूं कोई बताता है दो side पता है उनके बीच वाला angle पता है तीसरी side हमें निकालनी है दिमाग दोड़ाईए तीन side एक angle के साथ कोई सा formula पढ़ा है cosine rule पढ़ा है बिल्कूल बहुत सही cosine rule हम लगाएंगे यहाँ पर अगर मैं cos theta की बात करता हूँ तो cos theta equals to 70 का square plus 40 का square minus x का square बता 2 into 70 into 40 और cos theta की value क्या होगी अगर यह 7 बटे 25 है तो cos theta आएगा 24 बटे 25 25 अगर आप काटते हैं तो यह 0 और यह 0 कट गया और यह 4 भी कट गया ठीक है एक second रुक जाएगे यह 0, 0 गलत काट दिया मैंने 25, 400 होता है ठीक है तो 0, 0 कट गया इसकी जगे 4 आगया तो मैं इसे solve करूँगा और फिर मैं इसे आंसर निकालूँगा इसका ठीक है अब मैं अगर solve करता हूँ इसे 4 सत्य 28 28 दूनी 56 56 इंटू 4 यह हो गया आपका 224 224 इंटू 24 ठीक है 70 का स्क्वेर प्लस 40 का स्क्वेर 49 और 16 65 हो गया 65 ठीक है 65 में से घटाऊंगा और x स्क्वेर की वेल्यू आएगी फिर x के लिए solve करूँगा आंसर इसका यह है x की वेल्यू आएगी 2 root 281 calculate करना पड़ेगा बिल्कुल करना पड़ेगा बिना calculation के नहीं बात बनेगी ठीक है 7, 24, 25 का triplet होता बाई बिल्कुल बिना calculation के बात नहीं बनेगी इसके अंदर चलिए next question पर आते हैं ध्यान से देखना है सभी को चलिए next question पर आते हैं next question है आपके सामने देखिए ये चीज आपके दिमाग में पहले से ही है तीन variable side के हैं एक angle का है cosine rule दो variable side के और दो angle है दो side, दो angle दो side और उनके सामने वाले दो angle दे रखे हैं तो sine rule ये मैंने पढ़ाया है basic से एकदम next question है आपके सामने ये याँ पर दिया गया है AC की value 100 BC की 80 AB की 60 ये दिया गया है ठीक है आई ये देखते हैं दियान से देखिएगा right triangle ABC में BD AC BC है 80 AC है 100 और AB है 60 ये 60 है दुबार से लिग देता हूँ मैं ऐसे AB है 60 ठीक है right angle triangle बन गया सबसे पहले परिमाप अगर equal है किसका ABC C into two triangles of equal perimeter इस वाले का और इस वाले का ध्यान से देखिएगा इस वाले का और इस वाले का अगर मैं आपसे एक simple सी बात बोलूँ 240, 60 और 40 बिलकूल आएगा जी ध्यान से देखिए ये triangle है मेरे पास ये 60 है ये 80 है ये 100 है अगर इनका परिमाप बराबर है इसका इसका ध्यान से देखिएगा अगर इनका परिमाप बराबर है ये साइड तो common है दोनों में इस वाले में भी इस वाले में भी यानि ये साइड मैं हटा दू तो इन दोनों का योग इन दोनों के योग के बराबर होना चाहिए इन दोनों का योग का मलब क्या है अगर हम टोटल लेखें टोटल कितना है 180 और 60 240 240 को दो बराबर हसो में बाटना पड़ेगा 1 is to 1 यानि 120 यह हो जाएगा 120 यह हो जाएगा यानि कहने का मलब अगर 60 ही है तो यह 60 हो गया अगर 80 है तो यह 40 हो गया क्योंकि ये तो common है दोनों के अंदर कितने लोगों को इतनी बात समझ आ गई है पहले वो mg type करें फिर आगे बढ़ेंगे चलिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया देखिए logical बाटा है हैं समझना पड़ेगा खाली formula से काम नहीं चलेगा अगर आप सोचें formula formula याद कलने formula से काम नहीं चलेगा भाई ठीक है ध्यान से देखिए देखिए अगर मैं अभी लिख दूँगा ना तो बहुत अराम से समझ आ जाज़ेगा मैं अगर लिख दूँगा ये A है ये B है ये C है ये D है अब मैंने ये लिखा A B plus B D plus A D बराबर होगा किसके B C plus C D plus B D ठीक है फिर आप क्या करेंगे B D से B D काट देंगे फिर आप बोलेंगे A B plus A D बराबर है किसके B C plus C D के है न यार आप खुदी तो बोल रहे हैं यहाँ पर कि AB प्लस BD बराबर है किसके BC प्लस CD के आप खुद ही तो बोल रहे ही यहाँ पर दिख रहा है आपने खुद बोला कि सर यह जो है इसके बराबर आएगा तो मैंने कुछ सा गलत बात बोल दी इसका बराबर का मनलब क्या होता है 1 is to 1 ही तो होता है इन चारों को मिला कर ही तो यह 240 बन रहा था दिखान से देखिए AB AD AB AD ठीक है BC CD इनको मिला कर ही तो 240 बनना था अब रेशो पढ़ने का मनलब यही नहीं है कि खाली रेशो पढ़ लिया उस टाइन कोस्चन में अटाइम्ट कर लिया और कोस्चन का आंसर निकाल लिया प्रैक्टिकली समझे उसका मतलब क्या है तो यह 1 इस टू 1 में डिवाइड हो गया यानि 120 इसका टोटल होगा 120 इसका टोटल होगा तो 60 ही है तो 60 ही है आगया 80 ही है तो 40 ही है ठीक है 120 ही 120 करना था हमे ठीक है आप मैं आता हूं वापिस 60 ही है आगया तो 40 ही है आगया बिलकुल आ गया जी ठीक है मेर को क्या निकालना है BD निकालना है माले ते हैं यह X से BD के बारे मुझे पता नहीं है क्या है यह ठीक है आप स्टी वर्ट लो लगा सकते हैं बिल्कुल लगा सकते हैं, ठीक है, अगर स्टीवर्ट्स लोग नहीं लगाते हैं, तो क्या कर सकते हैं, देखिए, अगर मैं इसे थीटा ले लूँ, कॉस थीटा इक्वेट करना, मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर, कॉस थीटा इक्वल करना भी एक कला है, जो काफी कोशन में यूज होती है, आपके दिमाग में रहें, इसलिए लिखा है, पहले भी हमने कोशन की हैं इस पर, ठीक है, पहले भी हमने इस पर कोशन की हैं, अगर मैं कॉस थीटा निकालता हूँ, कॉस थीटा की वेल्यू कितनी आगई, अगर मैं बड़े ट्रियंगल में निकालता हूँ, तो क्या आएगी, 4 बटे 5, 80 बटे 100, अगर मैं छोटे ट्रियंगल में निकालता हूँ, इसके अंदर, तो 40 का स्क्वेर, प्लस 80 का स्क्वेर minus x square upon 2 into 40 into 80 ठीक है यह आ गया ध्यान से देखिए अब मैं 5 से काड़ता हूँ 5, 8, 40 हो गया ठीक है अब यहां देखते हैं 8, 16, 16, 128 यानि 1280 1280 into 4, 12 चोग 48, 8 चोग 32, 512, 5, 1, 2, 0 और यह कितना आ गया 64 और 16, 80 यानि 8,000 minus x square, x square के लिए solve करूँगा तो कितना आ जाएगा 80 हो गया, 52, 880, 2880 ठीक है यह आ जाएगा 25 तो इसको मैं solve करूँगा तो x की value आ जाएगी 24 रूट 5 ठीक है तो b option मेरा answer हो जाएगा पर करना पड़ेगा और important question में से हैं ऐसे question में से हैं जो rank रोख सकता है किसी बच्चे की मैं रेंक के साफ से पढ़ा रहा हूँ कि किसी बच्चे को रेंक भी चीए ना यह बैच पढ़के उसकी first rank तक आ सकती है मैं definite कर रहा हूँ content मैं उसे साफ से करा रहा हूँ ठीक है कई बच्चों को मुश्किल भी लग सकता है कई बच्चे सोचेंगे यार बुक में तो नहीं है ऐसे question भाई खाली बुक सा करके selection भी तो नहीं होता ना बास समझीएगा वो कितने लोगों को मेरी बास समझ आ गई है ये question समझ आ गई है जल्दी से बताईए चलिए बहुत बढ़िया भाई बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया आगे बढ़ते हैं भाई 2880 को सौल गया गन्ना 2880 तो अराम से सौल हो जाएगा 2880 में क्या आ रहा है पांच आ रहा है अगर मैं पांच अगर इसका हटा देता हूँ पांच से भाग कर देता हूँ कोगी 25 नहीं आ रहा है इसमें एक ही 0 है ठीक है और 50 भी नहीं है यहां 80 है 5 25 बचा 3 ठीक है 5 25 बचा 3 5 7 35 5 6 30 तो यह आगे है root 5 और root 576 root 576 को करेंगे तो 24 आ जाएगा next question पर आते है next question है आपके सामने ये every triangle is an equated triangle and has side length of 2 आपको बताना है length of dotted line आई ये diagram बना देता हूँ मैं इसके अंदर देखे diagram क्या है एक सेग ये है dotted line और ये equated triangle है ये बताना आपको dotted line की लंबाई आई ये देखते हैं ध्यान से देखेगा ये सारे equated triangle है इसकी लंबाई दो इसकी लंबाई दो इसकी लंबाई दो मेरे को इसकी लंबाई बतानी है ठीक है ध्यान से देखेगा अगर मैं इसमें थोड़ी सी construction कर देता हूँ ठीक है अगर मैं इसमें थोड़ी सी construction कर देता हूँ यह height हो गई ठीक है ध्यान से देखिएगा, बहुत ध्यान से देखना है सबी को अगर यह 2 है 90 के सामने यह equilator triangle था यह 60 होगा 60 के सामने क्या होता है root 3 30 के सामने क्या होता है 1 अब आपको क्या देख रहा है आपको देखना चाहिए ये ये root 3 ये 2, 2, 4 और एक 5 और ये dotted line जो आपको निकाल ली है ये देखिए ध्यान से देखना चाहिए 25, 25, 23, 28 यानि root 28 root 28 मेरा आंसर हो जाएगा C option मेरा आंसर आजाएगा ठीक है कितने लोगों मेरी बास समझ आ गई है जल्दी से mg टाइप करिए जल्दी से फिर बढ़ेंगे आगे बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया चलिए next question पर आते है next question पर आते है next question है आपके सामने ये AD and BER altitude such that AO3 है OD2 है BO6 है OE बढ़िया 60 degree भाई equilator triangle है संभा हो तिर बोज diagram पिछले question में दे रखा था इस question में आपको बनाना है A, B, C O क्या है? Lumb Kendr Lumb Kendr किसके साथ बनता है? Lumb के साथ बनता है AO कितना है? 3 है OD कितना है? 2 है BO कितना है? 6 है OE निकालना है देखिए जब मैंने Lumb Kendr की property पढ़ाई थी तब मैंने आपको बताया था इन सबका product सेम रहता है 3 दुनी 6 OE की value कितनी आजाएगी? 1 आजाएगी 1 मेरा answer हो जाएगा A into A A into A और यहां से भी अगर तीसरा बनाते हैं A into A यह तीनों बराबर होते हैं Lumb Kendr के साथ यह property होती है आपकी ठीक है? चलिए next question पर आएंगे इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना आएए देखते है A, B, C ठीक है G अगर केंद रख है A, D B, E C, F E, F, G इस ट्रेंगल का शेतरफल आपको बताना है इस ट्रेंगल का शेतरफल आपको बताना है अगर यह मादिका है ठीक है सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि यह जो E, F, G है यह एक बटा बारा होता है A, B, C का ठीक है कितना होता है एक बटे बारा ठीक है यह आपका एक बटा बारा होता है A, B, C का ठीक है मैं आगे बढ़ता हूँ यह पर लंबाई कितनी दे रखी है मैंने को A, D, B, E और C, F की लंबाई दे रखी है यानि माद्धिका की अगर आपको ध्यान हो तो मैंने एक प्रॉपर्टी बटाई दी आपको 1 by 12 अगर मैं यही लिख देता हूँ into 4 by 3 area of triangle formed by M1, M2, M3 भाई जो original triangle है अगर उसका area निकालना है तो 4 by 3 कर दो उसके शेतरफल का जो माद्धिका से त्रिबुज बनेगा तो 4 by 3 of M1, M2, M3 इसका मैंने शेतरफल निकाला into 1 by 12 करा और solve किया ठीक है हिंदी में क्या है भाई CF है बिल्कुल CF है भाई यह तो common सी mistake है ठीक है थोड़ा बहुत adjust करिये है देखी आप निकाल भी सकते है एक बच्चा पूचा है BGC कितना होगा भाई BGC तो आपको पता ही है आपको पता है ना सभी को BGC कितना होता है 1 third होता है जी अगर केंद्रग है तो एक यह, एक यह, एक यह तीन बराबर हिस्सों में बटेगा यह कितना हो गया 112 हो गया अगर आप पूचें यह वाला कितना होगा तो 16 तो जाएगा अगर आप बोलेंगे यह कितना होगा यह भी 16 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 ठीक है तो इस तरीके से करके आपको सभी का पता हो चल जाएगा अब मैं आगे बढ़ता हूँ अब मैं इसे solve करता हूँ तो M1, M2, M3 माद्धी का पहली, माद्धी का दूसरी, माद्धी का तीसरी अगर तीनों माद्धी का को देखता हूँ तो मुझे right angle triangle नजर आ रहा है आप सबको भी नजर आना चाहिए observation बहुत जरूरी है कि आपको triplet नजर आ जाए तीन, चार, पांच का triplet नजर आ रहा है छे के multiply में ठीक है अगर मैं area निकालता हूँ तो half into base into height 12 into 18 यानि 216 हो गया तो अगर आप देखते हैं 4 ती है 12 ये 216 बटे 9 तो कितना आ गया? 24 आ गया 24 मेरा answer हो गया 24 कितने लोगों को मेरी बात clear है जल्दी से mg टाइप करिए 24 answer आएगा भाई 24 चलिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया ठीक है next question पर आएंगे step cutting बहुत है बिल्कुल भाई step cutting करूँगा ही करूँगा मैं बेफकूफ नहीं बनाऊँगा यहां खड़ा हो के देखी यह मेरी जिम्मेदार है कि आप मेंसे कुछ ऐसा सीख के जाएं जो आपके पास नहीं है ठीक है अगर मैं वाकि में एक एक चीज़ लिख दूँगा ना तो आप घर पे भी वैसे ही करेंगे अभी आप जोड तो लगाते हैं कम से कम कि भी हाँ यह कैसे आगी अगला step चलो seriously हो जाते हैं और seriously समर से otherwise क्या होगा आप यहूँ बैटेंगे अराम से ठीक है और अराम से यहोँ देखते रहेंगे राम नीला की तरह और मैंनी चाहता की आप एक दर्शक रहें मैं हमेशा चाहता हूँ आप एक पर्फॉर्मर रहें आपके अंदर एक साइटमेंट रहे हमेशा ठीक है एक एगर नैस रही यार कुछ मिस ना हो जाए मेरा ऐसा निये कि हाँ यार सामने चला है तो पड़ा भी रहेगा आराम से ठीक है ऐसा नहीं आनच ये बिलकुल नैस कोशन पर आएंगे नैस कोशन है आपके सामने ये इससे पहले एक कोशन हो रहा है रुख जाएए कोशन है आपका ये एक्जाम काई कोशन है तो मेंस का त्रिबो जे बी सी में ओ जो है अन्ते है केंदर है ठीक है अन्ते है केंदर A.O.O.E. पांच चार है C.O.O.D. तीन दो है B.O.O.F. बताना है कितना होगा A.B.C.O.E. D.F. ये E है ये F है ठीक है और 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 क्या दे रखा है एक सेकंड हो जाइए और कुछ ने दे रखा ये ही है बिलकुल E.F.G कही रहेगा भाई वो ध्यान से देखेगा बहुत ध्यान से देखना है सब बच्चों को बहुत इंपोर्टेंट बहुत शानदार गोश्चन है इसे करने से पहले मैं एक प्रोपर्टी बताना चाऊँगा आपको बताना नहीं चाऊँगा recall कराना चाऊँगा मैंने आपको बताये था अगर ये इन सेंटर है ध्यान से देखिएगा तो X upon Y मान लेते हैं ये X है ये Y है ये Z है ये R है ठीक है ध्यान से देखिएगा सभी लो और ये क्या है T तो X upon Y का रेशो अगर मैं निकालता हूँ तो बराबर आएगा Z plus R upon T मैंने जान मुझ के उल्टा सीदा लिखा X, Y, Z, R जिससे कि आप चीजे द्यान लगें केवल नेम द्यान नहीं रखें कितने लोग को ये द्यान है जल्दी से बताईए तो जड़ा कितने लोग को द्यान है बताईए जल्दी से चलिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया अभी धियान आया कुछ बच्चे भूल भी गए ठीक है देखे वैसे तुम्हें भूलने ही नहीं दूँगा ये क्योंकि आगे बहुत बार कोशन आएगा अगर भूल भी गए तो धियान लगिए अन्ते केंदर के साथ अगर अनुपात निकालना होता है देखे केंदर के साथ तो आपको पता है दो अनुपात एक होता वो फिक्स है सभी तरिबूच के अंदर ठीक है और अगर अन्ते केंदर आ जाता है तो X अनुपात Y निकालना है तो ये प्लस ये अपॉन ये, ये दियान लखना है, अब मैं कोशन पर आता हूं यहां पर, अगर मैं आपसे बोलता, AO अपॉन OE, इसके बराबर आता, AB प्लस AC अपॉन BC, इसके बराबर आता, ठीक है, AO अपॉन OE, OE है ये, अगर मैं CO अपॉन OE के था, ये किसके बराबर दे रखा है, पांच चार, CO अपॉन OE, यानि, AC प्लस BC, अपॉन AB, है न, इसकी वेल्यों आगई, तीन बटा दो, ये आगए मेरे सामने, तो सबसे पहले मैंने ये, ratio लिख दिये, ठीक है, कोई बहुत बड़ा काम नहीं किया, जो पीछे property अभी बताई, केवल वो लिखी है, और उसकी value लिखी है सामने, अब एक चीज बहुत ध्यान से देखनी है, सबी को, सबी को बहुत ध्यान से देखनी है, पहली बात मेरे को निकालना किया, ये निकालना है, BO upon OF, ये किसके बराबर होगा, BO upon OF, ये प्लस ये, AB plus BC upon AC के बराबर होगा, ठीक है, अगर मैं property लगाता हूँ, अंते के इंदर वा है, AB, AC, BC, इसमें क्या आ रहा है, AB, AC, BC, अगर मैं इसे add करता हूँ, तो क्या मिल रहा है, NO, मैं इसे add करता हूँ, तो क्या मिल रहा है, 5, मिल रहा है ना, पर value तो same होनी चीए, क्योंकि AB, AC और BC है, ठीक है, ये तीनों चीजे है, ये तीनों चीजे है, ये तीनों चीजे ही 5 वाले को 9 से गुणा करूँगा और 9 वाले को 5 से गुणा करूँगा ठीक है ऐसा करने से मुझे क्या मिलेगा आए देख लेते हैं AB की value कितनी मिलेगी AB की value में 9 से गुणा करके निकालता हूँ कितनी 18 आ गया ठीक है BC की value कितनी मिलेगी 5 से गुणा करके मिल ली है 20 हो गई रही बाद AC की AC की डारेक्ट नहीं मिलेगी तो क्या हुआ टोटल कितनी है 3 और 2 5, 5 नहीं 45 है ना 45 टोटल है 45 में से अगर 20 और 18 चला गया 38 तो कितना बचा 7 तो यानि 38 बटे 7 मेरा आंसर हो जाएगा यह मेंस का कोशन है मेंस में आया हुआ ठीक है कितने लोगों को बात किलियर है जल्दी से MG टाइप करिए जल्दी से इन सेन्टर की देखिए पेपर में कोशन आते हैं अगर आप सोचे ना कि मैंनी करके जाओंगा नहीं करके जाएंगे तो आप नहीं करके राएंगे जीसे selection लेना है वो तो सब चीज़ें करके जाएगा चलिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत ही बढ़िया बहुत ही शानदार AC वाला फिर से अच्छा 7 कैसा है या देखिए ध्यान से बहुत ध्यान से समझे यार बढ़ाई कोना थोड़ा इंजोएबल बनाई है यारनी यह सोचिए कि आपना कभी स्पेसिफिक नहीं है जैसे मैं रेशो का कॉंसेप्ट लगा रहा हूं जादा तर जगे अब मैं रेशो का भी मैंने रेशो यह सोच के थोड़ी बढ़ा कि रेशो की कोशन आएंगे उसमें रेशो आता है मेरेको मेरेको हर जगे आता है यहाँ पर हमने क्या करा कि AB, AC, BC की वेल्यू सेम होनी चीए यह 5 आ रही है यह 9 आ रही है पर यह सेम होनी चीएश लिए से 5 से कुणा के यह से 9 से ऐसा करने पर AB कितना आगिया? 9 से कुणा करा 18 BC कितना आगिया? 20 टोटल कितना बनाया है मैंने? टोटल तो 45 बनाया है ना अगर 20 और 18 चला गया 45 में से 38 चला गिया तो बचा कितना 7 और बचावा क्या हुआ 30 साइड होगी वो मैंने वैल्यू लिख दी चल ये बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया ठीक है तो देखे आज की क्लास में मैं इतना ही करेंगे इस से यादा पर बहुत बढ़िया बहुत बहुत से थी जिले गाई इन सब चीजों को ठीक है और मैं चाहता हूँ कि आप इन चीजों को सी यसली लें पेपर में ऐसे कोशन मिलनी मिलनी है मेरे भई ठीक है मैं नहीं भी कराओंगा तो देखे क्या फरक पड़एगा आपको थोड़ी पता लग रहा ли है कि मेरे को είναι वाला कराना था ह्याँ नहीं कराना था पर वो मेरी इमानदारी है मैं आपको इसलिए करा रहा हूँ कि भाई मैं अगर पेपर में जाता ना यह सारी रिंज्टेश करके जाता है मैं नहीं छोड़ूंगा कुछ भी और मैं यह नहीं जाता कि मेरा बच्चा भी कुछ भी छोड़ के जाए तो थोड़ा पेशन्स रखिये किसी को अगर ऐसा लग रहा है कि बहुत उपर से जा रहा है तो पुराना कॉंसेट पढ़िये पुराना या नहीं पुरानी क्लासिस देखिये पहले क्योंकि उन्हीं को लगेगा जिन्होंने बेसिक से नहीं पढ़ा मेरे साथ बेसिक से सारी क्लासिस डाली भी है मैंने क्लास 11 बजे से हो गई है भाई ठीक है बिल्कुल दे सकते हैं भाई फीड़ बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है शुकरिया चलिए मिलते हैं आपसे कल जब तक ख्याल लखिये ठीक है और एक क्लास आज यूटूब पे भी है बहुत धमाकेदार जरूर देखिएगा ठीक है जहिन